सरकार बहुती अच्छा कानून लाइए और हमारा इसमें पूरा समर्थन है। उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जहां तक देश को और अच्छा होगा, इससे कोई खराबी नहीं होगा। मेरा कहना ये है कि सरकार बहुती अच्छा कानून लाइए और हमारा इसमें पूरा समर्थन है। ओजिस्वी शर्मा ये कानून लागू हो चुका है, इसके लिए हम समर्थन करते हैं और हमको अधिक से अधिक प्रसनता है, बहुत सारी प्रसनता है और सभी को बढ़ाई देना चाहता है। मेरा नाम आशिश शौबे इंदोर। ये कानून सरकार का बहुत ही अच्छा कादम है, जो कि बहुत पहले होना चाहिए था। मेरा देश तो ऐसी आबादी से पीरित है, बहुत ज़्यादा जन संख्या है। और जो सरनार्थी लोग हैं, खास करके इसलाम माने वाले जो मेरे पर उसी मुल्क के लोग हैं, वहां आसांती के कारण सब का सब सौफ्ट अस्थान भारत ही आता है। और यहां लोग जैसे तैसे राजनीतिक लोगों के कारान यहां की नागरिक्ता ले लेते हैं और यहां भी आसांती फैलाते हैं। वह ऐसे गलत लोगों को रोकने के लिए यह कानून बहुत ही ज़रूरी है और यह बहुत पहले हो जाना चाहिए था। क्या नम हो? सुधिर पुमार कमलेश आज जैसे की C.A.N.R.C के बारे में जो चर्चा है कि आज हो सकता है कि लागू हो जाए पुड़े देश में। तो इसे क्या कुछ फर्क परेगा आपके जनकारी नहीं है। इस आज नाज रिक्ता संसोधान अदीमियम के बारे में जानते है। दो इसे क्यों खर्क परेेगा, क्या कुछ बद्लाव वाएग आपके जिनगर नर्ज भीक्राव तो आने का उमिद है। नुए अब आप कारण पूछेगा तो तुरत बता पाना मुस्किल है। मगार चेंजिंग होने से कुछ पोजेटिव आने का चांसेस हैं, जो हम खोल के नहीं आपको बता रहे हैं, मगार निकट भाई से में देखा जाएगा तो उनको नागरिक्ता मिलेगी, तो इस पर क्या कुछ काना जाएगा? तो इस से कोई फरक नहीं पड़ेगा, जहां तक देख को और अच्छा होगा, इससे कोई खराबी नहीं होगा तो अगर यह कानून आज लागू हो जाता है तो इससे क्या लगता है कि जैसे आप बेवसाही है तो आपकी बिजनस कोई फरक नहीं पड़ेगा, बिजनस पर क्या फरक पड़ेगा, पुछने पड़ेगा तो आप पक्ष में है, विल्कुल सही है, ठीक है, तेश्कमार पंडे हुआ, और जैसे कि यह जो है, आज अनॉंस्मेंट किया जा सकता है कि लागू हो जाएगा पुले देश में, तो इससे क्या कुछ बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि मेरे एक दोसरी देश से लोग व्य देश का मने हक मिल जाएगा, कहने में, सब लोग का अच्छा रहेगा, यही का सकते हैं,